Namaskar Dosto, मैं हूं Dr. Amrish Khari, आपका अपने YouTube channel Healthy Subscribers पर स्वागत करता हूं। आज हम एक पेटेंट दवाई के बारे में बात करेंगे जो कुछ होम्योपैथी मेडिसिन से मिलकर बनी है। Allen a53 drops इसे बोला जाता है। इस video में हम जानेंगे कि ये दवाई किन बीमारी और किन लक्षणों में हम पेशेंट को देते हैं, इस दवाई की क्या डोज लेनी चाहिए और इसका क्या review रहता है। जानने के लिए video पूरा देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हेल्थ रिलेटेड video से आप अपडेटेड रहें। ये दवाई हेयर फॉल में पेशेंट को दी जाती है। हेयर फॉल किसी भी वजह से हो, स्किन कंडीशन की वजह से हो, जैसे एक्जिमा हो जाता है कई बार पेशेंट को, एक्जिमा के कारण हो और उसमें खुजली होती हो, खुजली के कारण हेयर फॉल हो रहा हो, या विदाउट एक्जिमा भी अगर पेशेंट को कोई परेशानी है, न्यूट्रिशंस की कमी है, उसके कारण हेयर फॉल हो रहा हो, बेल्डनेस आ रही हो और पैचेस बन गए हों, alopecia की शिकायत आ गई हो, तो ऐसी कंडीशन में यंग एज में अगर ये दवाई दी जाए तो उसमें काफ़ी रिलीफ मिलता है, क्योंकि ये दवाई में कुछ ऐसी होम्योपैथी मेडिसिन्स डाली गई हैं जो लगभग सभी कारणों को ठीक करती हैं जिसके कारण हेयर फॉल होता है। दवाई देने से हेयर फॉल तो कंट्रोल होता ही है, उसके साथ साथ जो रूट होती हैं हमारे बालों की, उनको भी स्ट्रेंथ मिलती है। इसके अलावा अगर पेशेंट को सर में खुजली हो रही है, खुजली बहुत ज़्यादा हो, रेडनेस आ रही हो, तो उसमें भी असरदार रहती है। चलिए अब जान लेते हैं कि इसमें कौन सी होम्योपैथी मेडिसिन डाली गई हैं। पहली इसमें दवाई डाली गई है जबोरंडी, जो कि हेयर फॉल के लिए बहुत इफेक्टिव रहती है, हेयर रीग्रोथ करने में मददगार रहती है। एक दवाई इसमें डाली गई है अल्फा अल्फा, जो कि न्यूट्रिशंस की कमी को हमारे शरीर में पूरा करती है। जिस पोषण की कमी के कारण अगर हेयर फॉल हुआ है तो उसकी पोषण की कमी को पूरा करती है, क्योंकि ये दवाई भूख बढ़ाती है, लॉस ऑफ एपेटाइट में इसे हम देते हैं। इसके अलावा ये दवाई मेंटल और फिजिकल वीकनेस को दूर करती है। अगली दवाई इसमें लाइकोपोडियम डाली गई है। यंग एज के लड़कों में अगर हेयर फॉल हुआ हो, सीवियर कंडीशन का हेयर फॉल हो रहा हो और पेशेंट को जल्दी ही हेयर फॉल यानी बेल्डनेस की शिकायत आ गई हो, तो ऐसी कंडीशन में लाइकोपोडियम दी जाती है। अगली दवाई इसमें वाइसपेडन है। ये दवाई भी हेयर फॉल के लिए बहुत इफेक्टिव रहती है, साथ में पेशेंट की रीग्रोथ करने में भी मददगार रहती है। लाइकोपोडियम और वाइसपेडन दोनों दवाई सफ़ेद बालों में भी दी जाती है। जिन लोगों को अर्ली एज में ही सफ़ेद बाल आने शुरू हो गए हों तो उनको ये दवाई कंट्रोल करती है। अगली दवाई इसमें स्टेलिगो डाली गई है। ये दवाई loss of hair, loss of nails में दी जाती है। अगली दवाई इसमें कालीफोस है। अगर पेशेंट को बहुत ज़्यादा मेंटल स्ट्रेस है तो उसको दूर करती है, मेंटल वीकनेस को दूर करती है, हेयर रीग्रोथ में मदद करती है। अगली दवाई इसमें एसिड फॉस डाली गई है। अगर पेशेंट के सर के बाल के साथ साथ आईब्रोज के बाल या दाढ़ी के बाल, कहीं के बाल भी गिर रहे हों, हेयर लॉस हो रहा हो, बेल्डनेस देखने को मिलती है तो उसको ठीक करती है। alopecia areata, androgenic alopecia दोनों में ये दवाई असरदार रहती है। यानी Allen a53 को कैसे हम पेशेंट को दे सकते हैं। इस दवाई को खाना खाने से पहले दिन में तीन से चार बार दें, एक चौथाई कप पानी में आठ से दस बूंदें डालकर। लेकिन अगर आपको ऐसी कोई शिकायत लंबे समय से आ रही है तो एक बार अपने होम्योपैथी डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लें। हो सकता है आपको कुछ और दवाइयों की भी ज़रूरत पड़ सकती है। कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सी दवाइयाँ दी जाएंगी, इसलिए होम्योपैथी डॉक्टर की सलाह के बगैर ये दवाई नहीं खाएं। नहीं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमसे संपर्क कर इलाज या सलाह ले सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट सेक्शन में हमें बताएं कि हमारी वीडियोज़ आपको कैसी लगती हैं। Thank you.